हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, मुँह में पानी लाने वाला, बिल्कुल ढाबे जैसा मटर पनीर बनाने जा रही हूँ। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप इस तरह से बनाएँगे तो आपका मटर पनीर भी बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होगा, खाने में सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं टेस्टी मटर पनीर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि मेरे वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पहुँचे आप तक। मटर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है, ये देखिए, और पनीर को मैंने इस तरह से स्क्वायर शेप में काट लिया है, इसके इस तरह से मोटे-मोटे टुकड़े कर लिए हैं। साथ ही 250 ग्राम फ्रेश मटर लिए हैं, इसके दाने निकाल कर इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। और ग्रेवी बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पर तीन गहरे लाल रंग के टमाटर, दो हरी मिर्च, तीन प्याज जिसका मैंने छिलका हटा लिया है, दो छोटे टुकड़े अदरक के लिए हैं और आठ से दस कली लहसुन के लिए है। और अब गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल गरम कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जीरा, साथ ही हम इसमें डालेंगे तीन से चार लौंग और चार से पाँच दाने काली मिर्च के। एक तेज़पत्ता भी डाल देते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक बड़ी वाली इलायची। थोड़ा सा चटकने देंगे मसालों को। और अब इसमें हम डाल देंगे प्याज जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इसे ऑयल में डालने के बाद अच्छे से हम मिला लेंगे और इसे भुनने देंगे इसका कलर हल्का सा चेंज होने तक। तो ये देखिए दोस्तों, प्याज का रंग हल्का सा चेंज हो चुका है। इसी समय पर हम इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो दो से तीन चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भुनने देंगे लगभग एक मिनट के लिए। तो लहसुन अदरक भी यहाँ पर हल्का सा भुन चुका है और अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, जिसे मैंने लंबे टुकड़ों में काट लिया है। इसे डाल देंगे कढ़ाई में, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे इसे भी। और अब हम इसमें मसाले भी मिला देंगे। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर लिया है। याद रखिए दोस्तों, मसाले मिलाते समय हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखना है। साथ ही एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर भी इसमें ऐड कर देंगे। और अब सभी मसालों को मिला लेंगे।
तो आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक कप के लगभग पानी। तो मसालों को पकाने के लिए हमने इसमें पानी मिलाया है। अगर बिना पानी के पकाएँगे तो मसाले जल भी सकते हैं। और अब इसे हम ढक देंगे और ढककर इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। तो मीडियम फ्लेम पर लगभग दो मिनट हो चुके हैं और ये हमारी मटर पनीर के लिए बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार होती जा रही है, ये देखिए। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर की प्यूरी। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जैसे ही टमाटर की प्यूरी मिक्स हो जाएगी तब इसमें हम नमक मिला देंगे। तो एक चम्मच नमक लिया है और नमक की मात्रा आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे भी हम मिक्स कर देंगे। तो नमक अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब इसे हम फिर से ढक देंगे और ढककर इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। तो मसाले को पकाते हुए लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। बीच में मैंने एक बार चम्मच चला दिया था और आप देख सकते हैं ऑयल भी ऊपर आ गया है। और ये देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार हुई है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। तो एक कप के लगभग इसमें पानी और डाल देंगे। मिला लेंगे इसे भी। और मिक्स करने के बाद हम इसमें मिला देंगे मटर। तो मटर यहाँ पर हमने फ्रेश यूज़ किए हैं, इसलिए हम मटर को थोड़ा पहले पकाएँगे। तो अब इसे मिक्स कर लेते हैं इस तरह से मसालों के साथ में। और अब इसे हम ढक देंगे और ढककर इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे, मटर लगभग आधे पकने तक। तो लगभग दो मिनट हो चुके हैं और मटर यहाँ पर हाफ़ कुक हो चुके हैं। इसी समय पर हम इसमें पनीर भी ऐड कर देंगे और पनीर को भी मसालों के साथ में हम इस तरह से मिला लेंगे। और मसालों के साथ में पनीर को भी पकने देंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए, जिससे कि पनीर में भी मसाला अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो अब इसे हम ढककर पका लेते हैं। तो मटर के साथ में पनीर को पकाते हुए तीन मिनट और हो चुके हैं और ये देखिए हमारा बिल्कुल ढाबे जैसा मटर पनीर बनकर बिल्कुल तैयार है। पनीर भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला। साथ ही हम इसमें मिलाएँगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और इसे हाथ पर थोड़ा सा क्रश करके मिलाएँगे। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा इसका और टेस्ट बढ़ाने के लिए अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और ये हमारी टेस्टी बिल्कुल ढाबे जैसी मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और सब्ज़ी को गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
और ये लीजिए दोस्तों, बनकर तैयार है हमारा बहुत ही टेस्टी, चटपटा, मज़ेदार, बिल्कुल ढाबे के स्वाद वाला मटर पनीर। आप इसे एंजॉय कीजिए गरम गरम फुलके, पराठे, पूड़ी, चावल के साथ में। खाने में भी बहुत ही लाजवाब लगता है। तो फिर आप भी एक बार इस साधारण तरीके से मटर पनीर बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, इसी के साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।